हमें नौ के पाठ का तीसरा पॉइंट गोलीय दर्पण के बारे में समझेंगे। जैसा कि हमने पिछले वीडियो में परावर्तन के नियम के बारे में पढ़ा था और उसमें हमने समतल दर्पण की बात की थी। समतल दर्पण का मतलब है कोई बिल्कुल समतल कांच है और उसकी किसी भी एक सतह पर हमने पॉलिश कर दी, सिल्वर नाइट्रेट की पॉलिश कर दी या एल्यूमिनियम की पॉलिश कर दी, तो समतल दर्पण बन जाता है। ठीक है, परंतु यहाँ जैसा कि नाम ही है गोलीय दर्पण, गोलीय दर्पण में क्या होगा, जिस प्रकार से फुटबॉल होता है, फुटबॉल की तरह गोल कोई कांच का गोला है और उसका एक टुकड़ा अपन ने काट लिया, ठीक है, मान लीजिए इतने से इस भाग को अपने इस भाग को यहाँ से काट लिया और मैंने यहाँ लिख दिया, ये बना दिया ऐसे, ठीक है, और उसके किसी भी एक सतह पर पॉलिश कर दें, जैसे मैंने इधर पॉलिश कर दी, तो यहाँ इस प्रकार से एक गोलीय दर्पण बन गया। अब गोलीय दर्पण भी दो प्रकार के होते हैं, उनके बारे में अपन आगे पढ़ेंगे। इनके दो प्रकार जो है वो है अवतल और उत्तल दर्पण। ठीक है, वो अपन देखेंगे कि इनके पॉलिश से बाहर की तरफ करते हैं या अंदर की तरफ करते हैं, तो उस आधार पर इनको दो भागों में बांटा गया है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। समतल दर्पण के अतिरिक्त ऐसे दर्पण भी होते हैं जिनके पृष्ठ वक्र होते हैं, वक्र होते हैं। ये वक्र है, वक्र का मतलब घुमावदार, ठीक है ना, जिसको जिस पर घुमा हुआ ऐसे, ठीक है, ये पृष्ठ क्या है, घुमा हुआ है, घुमावदार है, या ऐसे है घुमा हुआ है, उसे बोलते हैं वक्र, वक्र, वक्र बोलते हैं। इस दर्पण, इस तरह के दर्पणों में हमें प्रतिबिंब एक भिन्न आकृति की तरह दिखाई देता है। यानी कि समतल दर्पण में तो क्या था, समतल दर्पण में जो प्रतिबिंब है वो आभासी, ठीक है, जैसे व्यक्ति खड़ा है समतल दर्पण के सामने तो उसका प्रतिबिंब इसमें आभासी, सीधा, ठीक है, और वस्तु के बराबर था। परंतु गोलीय दर्पणों के अंदर क्या होगा, प्रतिबिंब जो है वो भिन्न आकृति में, यानी कि उल्टा भी हो सकता है, सीधा भी हो सकता है, आभासी भी हो सकता है, वास्तविक भी हो सकता है, वस्तु से छोटा भी हो सकता है और बड़ा भी हो सकता है। ठीक है, प्रतिबिंब की आकृति दर्पण के वक्र पृष्ठ की प्रकृति पर निर्भर करती है कि जो प्रतिबिंब बनेगा वो उसमें जो घुमाव है वो अंदर की तरफ है या बाहर की तरफ है, उस पर डिपेंड करता है। ऐसे दर्पणों जिनके परावर्तक पृष्ठ गोलीय होते हैं, देखो परिभाषा आ रही है, गोलीय दर्पण की परिभाषा क्या है, तो आप यहां से अंडरलाइन कर लीजिएगा कि ऐसे दर्पण जिनके परावर्तक पृष्ठ गोलीय होते हैं गोलीय दर्पण कहलाते हैं। परावर्तक पृष्ठ का मतलब क्या है, जहां से प्रकाश की किरण टकरा करके वापस लौट जाएगी वो परावर्तक पृष्ठ कहलाएगा। जैसे मान लीजिए मैंने ये पूरा एक कांच का गोला था और उसका इतना सा भाग काट करके इसके बाहरी पृष्ठ पर मैंने पॉलिश कर दी, तो अंदर की तरफ जहां प्रकाश की किरण इससे यहाँ आएगी और टकरा करके लौट जाएगी, तो ये अंदर की जो सतह है ये इसकी परावर्तक पृष्ठ कहलाएगा। क्या कहलाएगा? ये परावर्तक पृष्ठ कहलाएगा। तो ये परावर्तक पृष्ठ कैसा है? ये भी गोलीय है। इसी प्रकार से मान लीजिए कांच का खोखला गोला था, उसका एक टुकड़ा अपन ने काट के यहाँ इस प्रकार से रख लिया और इसके अंदर की तरफ पॉलिश कर दी, ठीक है, तो बाहर की तरफ ये प्रकाश की किरण टकराएगी और वापस लौट जाएगी, तो ये परावर्तक पृष्ठ है। बाहर की सतह क्या कहलाएगी? परावर्तक पृष्ठ कहलाएगी। ठीक है, समझ गए होंगे शायद परावर्तक पृष्ठ का मतलब क्या है। हम इनके पृष्ठ को किसी खोखले गोले का भाग मान सकते हैं। अभी मैंने बताया कि पूरा कोई खोखला गोला है एक, ठीक है, ऐसे, और मैंने एक टुकड़ा ये काट लिया, मान लीजिए इसको अलग कर दिया, ये रख लिया अपने इतना वाला भाग, ये वाला भाग है ना, यहाँ से काटा अपन ने ये, और इसके बाहर की तरफ पॉलिश कर दी, तो ये तो बन गया अवतल दर्पण। इसी प्रकार से मान लीजिए मैंने यहाँ गोला था, उसका ये टुकड़ा काट लिया, इसको इधर रख लिया और इसके अंदर के वाले सतह पॉलिश कर दी, ठीक है, तो ये कहलाएगा अपना उत्तल दर्पण। ठीक है, ये है अवतल दर्पण जिसके बाहरी पृष्ठ पर पॉलिश होती है, और जिसके अंदर वाले पृष्ठ पर पॉलिश होती है वो उत्तल दर्पण कहलाता है। देखिए अवतल और उत्तल दर्पण के अंदर अंतर का क्वेश्चन भी कई बार बोर्ड परीक्षा में पूछा गया है, और जैसा कि आप जानते हैं पांच नंबर का पार्ट है, इसमें एक क्वेश्चन तीन नंबर का और दो नंबर का, यानी कि एक ही क्वेश्चन आएगा, दो भाग में बटा हुआ होगा, थ्री प्लस टू। तो ये दो नंबर का क्वेश्चन अंतर का क्वेश्चन बन सकता है कि अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण में अंतर बताइए। जब कभी भी अंतर का क्वेश्चन आता है तो आपको हमेशा टेबल बना करके उसका आंसर देना है। तो अपन आगे डिस्कस कर लेंगे कि इसका अंतर अपन किस प्रकार से लिखेंगे, वो देख लेते हैं। पहले अपन समझ लेते हैं कि अवतल दर्पण क्या है, उत्तल दर्पण क्या है। ठीक है, आगे लिखा है गोले दर्पण दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं? ऐसे परावर्तक पृष्ठ जो अंदर की ओर वक्रित होते हैं, यानी कि अंदर की ओर घुमे होते हैं, अवतल दर्पण कहलाते हैं। जैसे ये रहा, ठीक है, अंदर की तरफ घुमा हुआ है और इसके बाहर वाले पृष्ठ पर पॉलिश कर दिया अपन ने, ये अवतल दर्पण है। सुरक्षा की दृष्टि से इनके बाहरी, यानी कि इनके बाहरी मतलब बाहर वाले, अर्थात पश्च, पश्च बोल दीजिए, और उत्तल पृष्ठ पर परावर्तक आवरण यानी कि चांदी या एल्यूमिनियम की परत है, जिसको पॉलिश कहेंगे ना अपन, चांदी एल्यूमिनियम की, लगाने के बाद उस पर रंग भी दिया जाता है। यानी कि ये जो बाहर वाला जो भाग है इसके ऊपर अपन ने पॉलिश कर दी। आप तो सरल भाषा में याद रखिएगा, यानी कि अवतल दर्पण क्या है, जिसके बाहरी पृष्ठ के ऊपर रजत पॉलिश कर दी जाती है वो अवतल दर्पण कहलाता है। और उत्तल दर्पण किसे कहेंगे, जिसके अंदर की सतह, ठीक है, ये अंदर की सतह है। आप कहोगे सर अंदर क्या है, ये पूरा खोखला गोला था ऐसे, तो अंदर की सतह होगी ना, और ये पूरा खोखला गोला, ये भी पूरा खोखला गोला ही था। देखिए मैं बना रहा हूं इसको, ये रहा पूरा खोखला गोला, ठीक है, कांच का गोला है फुटबॉल की तरह। तो इसके बाहर वाले पृष्ठ पे पॉलिश की थी अपन ने, और इसमें कहा की है अंदर वाले पृष्ठ पे, अपन को इतना भाग लेना है, इसका भी इतना भाग लेना है। क्लियर। तो बाहर वाले पृष्ठ पे पॉलिश होती है तब तो अवतल दर्पण कहलाएगा, ये तो कहलाएगा अवतल दर्पण, ठीक है। और जब अंदर की सतह पर पॉलिश हो जाती है तो कहलाएगा उत्तल दर्पण। क्लियर। आप सरल भाषा में इस प्रकार से याद रखिएगा। इसी प्रकार से आगे देखिएगा, अवतल दर्पण की बात करेंगे।
ऐसे गोलीय पृष्ठ जिनका बाहरी भाग दर्पण के परावर्तक पृष्ठ के लिए उपयोग लिया जाता है, यानी कि अपन ने अंदर की तरफ पालिश कर दी और बाहरी वाला जो भाग है, बाहर वाला भाग, ये वाला भाग बाहर वाला, ये क्या है, परावर्तक पृष्ठ है, यानी कि यहाँ से प्रकाश की किरणें टकराएंगी, टकरा करके वापस लौट जाएंगी, ठीक है, आएगी टकराएगी लौट जाएगी। तो बाहरी भाग क्या होता है, परावर्तक पृष्ठ का काम करता है, इन्हें उत्तल दर्पण कहते हैं, ठीक है। इसके लिए वक्र पृष्ठ के अंदर की सतह पर परावर्तक, यानी कि अंदर की तरफ क्या कर दिया अपने, परावर्तक आवरण लगा दिया, मतलब पालिश। परावर्तक आवरण का मतलब क्या है, चांदी की या एल्यूमिनियम की पालिश कर दी। आप सरल भाषा में लिख सकते हो कि इसके अंदर की सतह पर चांदी या एल्यूमिनियम की रजत पालिश कर दी जाती है, ठीक है। अब देखो इसमें आप यहां से इसको थोड़ा समझ सकते हो। पहले अपन बात करेंगे अवतल दर्पण की, ये आपको दिखाई दे रहा है, ये पूरा है कि इस प्रकार से ये पूरा एक फुटबॉल, ऐसे मान लीजिए फुटबॉल है, ठीक है, थोड़ा हम बना इसको पूरा सही बना देते हैं, ठीक है। चलिए और थोड़ा इसको और बड़ा कर देते हैं आसान से, ताकि आपके समझ में आ जाए। ये लीजिए, आप के समझने के लिए इसको बनाया जा रहा है ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए, क्योंकि रटने वाली चीजें नहीं है, इसको समझना ही पड़ेगा आपको। ये पूरा एक कांच का गोला है, समझ में आ गया आपके, ठीक है। अब देखो मैंने इसका इतना सा भाग, ये इतना सा रख लिया आपने, ये वाला, क्लियर, और इसके इधर बाहर की तरफ पालिश कर दी, कोई दिक्कत नहीं। अब आप जिस गणित पढ़ते हो, गणित के अंदर आपने पढ़ा होगा कि वर्त, ये वर्ताकार तो है, वर्त के बीच में क्या होता है, केंद्र होता है सी, ये रहा देखो सी, आप देख पा रहे हो सी, मान लीजिए इसका केंद्र है, ठीक है, केंद्र बीच में होता है, थोड़ा सा इसमें अपना साइड में चला गया, कोई बात नहीं, ये केंद्र है। तो इसमें भी इस प्रकार से यहाँ इसका केंद्र मान लिया, तो क्योंकि आगे इसकी कुछ परिभाषाएं आएंगी, तब आप कहोगे सर ये सी का और केंद्र कहाँ से आ गया, देखो नाम लिखा ना वक्रता केंद्र लिखा हुआ, तो ये वक्रता केंद्र कहाँ से आ गया, और केंद्र से ये जो दूरी है क्या कहलाती है, त्रिज्या, ठीक है, तो इसे कहेंगे वक्रता त्रिज्या, क्लियर। तब आप कहोगे सर ये त्रिज्या क्या इसमें कहाँ से आ गई, वर्त की त्रिज्या नहीं होती क्या, जिस प्रकार से यहाँ से परिधि और केंद्र को मिलाने वाली रेखा को क्या कहते हैं, त्रिज्या कहते हैं। ये परिधि है और ये बीच में केंद्र है, परिधि और केंद्र को मिलाने वाली रेखा त्रिज्या कहलाती है, क्लियर। तो यहाँ पर हमने क्या किया, बाहर की सतह पॉलिश कर दी और अंदर की सतह क्या परावर्तक पृष्ठ का काम करती है, यानी कि यहाँ अंदर की सतह पर परावर्तन होता है। ये प्रकाश की किरणें आ रही है, इसे टकराती है अंदर की ओर और यहाँ इस प्रकार से चली जाएंगी। ये दूसरी किरण आती हुई दिखाई दे रही है, ये चली जाएगी, ये किरण आ रही है सीधी ऐसी लौट जाएगी, ये इस प्रकार से किरण आती है यहाँ। देखो इसमें होता क्या है, अवतल दर्पण में जो सारी किरणें हैं, जो ये बीच वाली जो लाइन है इसे कहते हैं मुख्य अक्ष। क्या कहते हैं इसको, मुख्य अक्ष। जो वक्रता केंद्र, और यहाँ पर देखो ये इसका एक किनारा जो है वो एम है, दूसरा इसका जो अंतिम भाग वो एन है। यहाँ पर ये दर्पण पूरा हो गया, यहाँ तक है। तो ये एम और एन का जो बीच का जो भाग है वो ओ यानी कि ध्रुव कहलाता है। क्या कहलाता है वो, ध्रुव। तो सी और ओ को मिलाने वाली रेखा, केंद्र, वक्रता केंद्र और ध्रुव को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाएगी, मुख्य अक्ष कहलाएगी। ये कुछ परिभाषाएं हैं, यहां से क्वेश्चन कई बार परीक्षा में पूछे गए हैं।
ठीक है, वक्रता के अंदर क्या है, ध्रुव क्या है, तो आप इनको थोड़ा याद रखिएगा। अब बात आती है फोकस बिंदु की, एफ, यानी कि ये एफ फोकस बिंदु, यहाँ पर ये जो बिंदु है, ये फोकस बिंदु, ये क्या है? देखो होता क्या है कि अवतल दर्पण में जब मुख्य अक्ष के समानांतर, देखो मुख्य अक्ष कौन सी है, ये लाइन, और इसके समांतर किरण आ रही है, यह समांतरित तो है, समांतर किसे कहते हैं? ऐसी रेखाएं जो परस्पर एक दूसरे के समांतर होती हैं परंतु एक दूसरे को कभी काटती नहीं है, ठीक है, वो समांतर रेखाएं होती हैं। तो यहाँ पर बराबर है, ये इसके बराबर आ रही है, इसके बराबर, और इसको परावर्तन के पश्चात यहाँ से गुजरेगी। तो मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली किरणें जिस बिंदु से आकर के गुजरती हैं, जिस बिंदु पर आकर के एकत्रित होती हैं या इकट्ठा हो जाती हैं, देखो सारी किरणें यहाँ पर आकर के इकट्ठा हो गई, उस बिंदु को फोकस बिंदु कहते हैं। अब देखो फोकस दूरी का नाम आएगा फोकस दूरी, जिसको स्मॉल एफ से दर्शाएंगे। फोकस बिंदु और ओ ध्रुव के बीच की दूरी को फोकस दूरी कहेंगे, और वक्रता त्रिज्या किसे कहेंगे, सी और ओ के बीच की दूरी को वक्रता त्रिज्या यानी कि आर से इंडिकेट करेंगे। एक चीज और, एक इसमें रिलेशन है, वक्रता त्रिज्या यानी कि सी और ओ के बीच की दूरी, ये जो ना आर, मान लीजिए चार सेंटीमीटर है, तो ये जो फोकस दूरी है ना स्मॉल एफ, ये दो सेंटीमीटर होगी। कहने का मतलब वक्रता त्रिज्या जो है वो फोकस दूरी की दुगनी होती है। वक्रता त्रिज्या आर जो है वो फोकस दूरी की दुगनी होती है। चाहे आप ऐसे बोल दीजिए कि फोकस दूरी जो है वो वक्रता त्रिज्या की आधी होती है, ठीक है, ये चार है तो ये दो होगी, ये फिक्स है, हमेशा ऐसा ही होगा, ठीक है। तो ये तो बात हुई अपने अवतल दर्पण की। इसी प्रकार से अपन बात करेंगे नीचे उत्तल दर्पण। देखो इसमें क्या, ये भी पूरा कांच का खोखला गोला था इस प्रकार से मान लीजिए, ठीक है, और ये इसका केंद्र है, थोड़ा सा अपन बड़ा नहीं बना पाए इधर साइड में, ये पूरा गोला इधर बनेगा, मान लीजिए इसका केंद्र है, तो वही बात ये इसकी त्रिज्या कहलाएगी, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जो प्रकाश की किरणें जब इसके मुख्य अक्ष के समांतर आती हैं, ये मुख्य अक्ष है बीच वाली लाइन, तो ये परावर्तक जो पृष्ठ है इसका ये भाग बाहर वाला भाग जहां से परावर्तन होगा, प्रकाश की किरण टकराएगी और दूर दूर फैल जाएगी। प्रकाश की किरण टकराती है और क्या होता है, दूर दूर फैल जाती है। ये प्रकाश की किरण टकराती है, इधर फैल गई, ये इधर टकराएगी और यहाँ फैल जाएगी। परंतु इनको पीछे की ओर बढ़ाए अपन डॉट डॉट करके ऐसे है ना, बढ़ा रखा ना इन किरणों को ऐसे ऐसे, तो पीछे की ओर बढ़ाते हैं तो ये एक बिंदु पर मिलती हुई प्रतीत होती है, मिलती नहीं है वास्तव में, प्रतीत होती है। तो यहाँ पर ये फोकस बिंदु कहलाएगा। अब देखो ये प्रकाश की किरणों को दूर दूर फैला देता है कौन, उत्तल दर्पण, इसलिए इसको अपसारी दर्पण भी कहते हैं, ठीक है। और अवतल दर्पण जो है प्रकाश की किरणों को एक जगह एकत्रित कर देता है। देखो सारी किरणों को एक जगह इसने मिला दिया, जो भी किरणें हैं परावर्तन के पश्चात यहाँ मिल जाती हैं, इसलिए इसको अभिसारी दर्पण भी कहते हैं। तो मैंने अभी थोड़ी देर पहले अंतर की बात हुई थी कि अंतर क्या है अवतल दर्पण में उत्तल दर्पण में, तो एक अंतर ये भी हो गया कि अवतल दर्पण को अभिसारी दर्पण कहते हैं, जबकि अवतल दर्पण उत्तल दर्पण को अपसारी दर्पण भी कहते हैं, वो आगे भी आ जाएगा। अब देखो आगे क्या लिखा है, जब एक समांतर किरण पुंज, किरण पुंज का मतलब बहुत सारी किरणें एक साथ आएंगी समांतर, अवतल दर्पण से परावर्तित होती है तो परावर्तन के पश्चात किरण पुंज अभिसारित होकर दर्पण के सामने बिंदु पर मिलती है, उस बिंदु को अवतल दर्पण का फोकस कहा जाता है। एक बिंदु पे मिलती है ना, देखो ये राय बिंदु पे मिल गई यहाँ करके, ठीक है, तो ये क्या है, अभिसारित होती है, यानी कि एक जगह मिलती है उसको कहते हैं अभिसारित होना, इसीलिए इसका नाम क्या है, अभिसारी दर्पण, ठीक है। और उत्तल दर्पण पर जब समांतर किरण पुंज आपतित होती है तो परावर्तन के पश्चात अपसारित होती है, अपसारित यानी दूर दूर फैल जाती हैं। इन परावर्तित किरणों को पीछे बढ़ाने पर दर्पण के पीछे एक बिंदु पर मिलती है, ऐसा प्रतीत होता है परावर्तित किरणें इस बिंदु से आ रही हैं, इस बिंदु को उत्तल दर्पण का फोकस बिंदु कहा जाता है। जो अभी अपन ने समझा था, इसकी बात कर रहे हैं कि ये प्रकाश की किरणों को दूर दूर फैला देता है, ठीक है, इस प्रकार से, इस प्रकार से फैला रहा है, और पीछे की ओर बढ़ाने पर ये जिस बिंदु पर मिलती है फोकस बिंदु कहलाता है। <clears throat> आगे लिखा है, दर्पण के वक्र पृष्ठ के मध्य बिंदु को हम ध्रुव कहते हैं। देखो अभी जो टुकड़ा आपने काट रखा था दर्पण का, ये एम वाला भाग और नीचे एन वाला भाग, यहाँ ओ है ना, ये बीच का बिंदु, ये ओ ध्रुव कहलाता है। गोलाकार दर्पण को हम गोले का ये भाग मान सकते हैं कि पूरा गोला है खोखला। इस गोले के केंद्र को वक्रता केंद्र कहेंगे। अभी बताया था अपन ने जो सी है यहाँ वक्रता केंद्र, मान लीजिए पूरा एक खोखला गोला था इसे, ठीक है ना, तो ये सी इसका वक्रता केंद्र हो गया। आगे लिखा है उसकी त्रिज्या को वक्रता त्रिज्या कहेंगे, जिसको आर से दर्शाएंगे, यानी कि सी और ओ के बीच की दूरी को वक्रता त्रिज्या कहेंगे। वक्रता केंद्र से ध्रुव की दूरी वक्रता त्रिज्या के बराबर होती है। देखो वक्रता केंद्र से और ध्रुव की दूरी वक्रता त्रिज्या के बराबर होती है, त्रिज्या ही तो ये आर। ध्रुव वक्रता केंद्र को मिलाने वाली सरल रेखा, देखो ये वक्रता केंद्र और ये ध्रुव है, इसको मिलाने वाली रेखा को क्या कहते हैं, मुख्य अक्ष कहते हैं। ये परिभाषाएं हैं, इनको याद कर लीजिए, बार बार अंडरलाइन कर लीजिए जो आपको समझा रहा हूं। किसी भी दर्पण के ध्रुव से फोकस दूरी को फोकस दूरी कहा जाता है। देखो यहाँ पर ये मान लीजिए दर्पण था इस प्रकार से, और यहाँ इसका केंद्र सी था, ये फोकस बिंदु एफ था, ठीक है, और फोकस बिंदु और ये ध्रुव के बीच दूरी है स्मॉल एफ फोकस दूरी कहलाती है, ठीक है। यानी ध्रुव से फोकस की दूरी, ध्रुव ओ और फोकस कैपिटल एफ के बीच की दूरी स्मॉल एफ फोकस दूरी कहलाती है। इसे हम स्मॉल एफ से दर्शाते हैं, ठीक है। बड़े गोलाकार, चलो आगे देखते हैं, इसमें तो लोगों को खास बात नहीं है। हाँ एक चीज और, हाँ वास्तविक जीवन में बड़े किरण पुंजों को गोले दर्पण की बजाय परवलीय यानी कि उनमें वलयाकार दर्पण से एकत्रित, दर्पण से एकत्रित किया जाता है, जैसा कि टेलीस्कोप में, ठीक है। और गाड़ी की हेडलाइट के अंदर भी परवलयी दर्पण लगाए जाते हैं। अपने मोटर गाड़ी में जो हेडलाइट है ना, स्कूटर वगैरह के मोटर गाड़ी जो आगे हेडलाइट और जहां लाइट जलती है रात के समय, ठीक है, उसमें क्या होता है, परवलित दर्पण होता है। दर्पण कौन सा होता है, परवलित। फिर आगे देखो इसमें जो खास बात है, जो इंपॉर्टेंट बातें हैं आपको वही बता रहे हैं। हाँ इसमें लिखा है कि चित्र 9.6 ए और 9.6 बी से हम देखते हैं कि अवतल दर्पण में फोकस उसके सामने होता है। देखो कहाँ है, ये तो दर्पण है, ठीक है, और ये फोकस बिंदु यहाँ पर है सामने ना, जबकि उत्तल दर्पण में क्या है, ये दर्पण है, इसके पीछे की ओर है, क्लियर। तो ये बात कर रहा है। तो आगे क्या लिखा है इसमें देखते हैं। जबकि उत्तल दर्पण में फोकस उसके पीछे होता है। यदि हम इस प्रकार के दर्पणों की फोकस दूरी को धनात्मक माने तो दूसरे दर्पण की फोकस दूरी को ऋणात्मक मानना पड़ेगा। अब देखो इसके लिए अपन जो गोल दर्पण से परावर्तन का अध्ययन करने के लिए हम कार्तीय चिन्ह परिपाटी का पालन करते हैं, कुछ नियमों का पालन करेंगे। और ये जो गोले दर्पण से परावर्तन के नियम है इनको समझने के लिए, यानी कि जो दूरियाँ हैं धनात्मक ऋणात्मक, उसके लिए अपन कार्तीय चिन्ह परिपाटी इसका पालन करते हैं। तो ये कार्तीय चिन्ह परिपाटी क्या है, देखो मान लीजिए दर्पण, अपन ने बीच में दर्पण मान लिया, दर्पण है, ठीक है। इस दर्पण के इधर जो दूरियाँ हैं बाईं तरफ वो तो सारी ऋणात्मक होंगी, नेगेटिव होंगी, और दाएँ तरफ की दूरियाँ क्या होंगी, धनात्मक होंगी, ठीक है। और ये जो मुख्य अक्ष है, इस मुख्य अक्ष के ऊपर यहाँ पर अपन वस्तु यहाँ रखेंगे तो इसे अपन धनात्मक ऊंचाई मानेंगे, और इसके मुख्य अक्ष के नीचे की तरफ जो प्रतिबिंब बनेगा वो उसको अपन ऋणात्मक में मानेंगे, ठीक है। और ये बिंब, बिंब का मतलब होता है वस्तु, बिंब बोल दो या वस्तु एक ही बात है, कंफ्यूज मत होना। कोई भी वस्तु है, जैसे मान लीजिए यहाँ कोई पेड़ है, कोई व्यक्ति खड़ा है, ठीक है, उस तो उस व्यक्ति से सूर्य के प्रकाश की किरणें, सूर्य है, बल्ब है, ट्यूबलाइट जो भी है, प्रकाश की किरणें उस वस्तु से टकराती है, यानी कि मनुष्य से टकराएँगी और वो टकरा करके इस पे आती है ऐसे, ठीक है। तो यहाँ पर ये दर्पण से टकराती है उसके बाद में, तो अपन ये इस बिंब को यानी कि वस्तु को, मनुष्य को यहाँ पर इस मुख्य अक्ष के यहाँ ऊपर की तरफ यहाँ रखते हैं। तो ये ही कार्तीय चिन्ह परिपाटी है, ठीक है। अब देखो इस कार्तीय चिन्ह परिपाटी के अंदर कुछ नियम है, उस नियमों को देख लेते हैं। पहला पॉइंट है, मुख्य अक्ष के समांतर सभी दूरियाँ दर्पण के ध्रुव से मापी जाती हैं। देखो मुख्य अक्ष के समांतर दूरी अपन कहां से मापेंगे, ध्रुव से, यहाँ से मापेंगे कि वो एक मीटर की दूरी पर है, दो मीटर की दूरी पर है, चार मीटर की दूरी पर है, ठीक है। दूसरा पॉइंट है, बिंब, बिंब यानी वस्तु दर्पण के बाईं ओर रखा जाता है। दर्पण वस्तु कहाँ रहेगी हमेशा, ये दर्पण इधर है ना, ये दर्पण रहा, इसके बाईं तरफ ही यहाँ वस्तु रखी जाएगी, चाहे वो बड़ा पेड़ हो, ठीक है, या व्यक्ति हो, कोई मोटर गाड़ी हो, जितने भी वस्तुएँ हैं बिंब है उनको दर्पण के बाईं ओर रखा जाता है। अर्थात बिंब से आने वाली किरणें दर्पण पर सदैव बाईं ओर से आपतित होंगी, यानी कि इधर से आएँगी किरणें, ठीक है। तीसरा पॉइंट है, मुख्य अक्ष के समांतर मूल बिंदु के बाईं ओर, ठीक है, कि सभी दूरियाँ ऋणात्मक ली जाएँगी। अभी पढ़ा था अपन ने, बाईं ओर की दूरी सारी क्या होंगी, ऋणात्मक, और इसीलिए उत्तल दर्पण या अवतल दर्पण दोनों के अंदर ही बिंब, बिंब कहाँ रखेंगे हमेशा, ऋणात्मक दूरी मापी जाएगी, ठीक है, यानी कि वस्तु से दूरी जो है वो ऋणात्मक होगी। इसी प्रकार मूल बिंदु से दाईं ओर कि सभी दूरियाँ धनात्मक होंगी। दाईं ओर की दूरी क्या होंगी? धनात्मक। ये रहा, दाईं ओर की दूरियाँ धनात्मक। वस्तु हमेशा इधर रखी जाएगी तो इसका मतलब वस्तु की दूरी हमेशा ऋणात्मक ही होगी, माइनस में मापी जाएगी। ठीक है, चाहे वो अवतल दर्पण हो या उत्तल दर्पण हो। अगला पॉइंट है, मुख्य अक्ष के ऊपर की दूरी लंबवत। अभी बताया था मुख्य अक्ष के ऊपर अपन ने बिंब रखा है, वस्तु रखी है तो लंबवत मापी जाती है, वो तो होती है धनात्मक, और मुख्य अक्ष के नीचे की ओर जो होगी लंबवत मापी जाने वाली दूरी ऋणात्मक होगी, माइनस में होगी। क्लियर। अब देखो खास बात जो आपको याद रखनी है वो ये है कि कार्तीय चिन्ह परिपाटी के अनुसार अवतल दर्पण हेतु बिंब की दूरी हमेशा ऋणात्मक, बिंब यानी कि वस्तु, भाई अब चाहे बिंब चाहे वस्तु दर्पण चाहे अवतल हो, ठीक है, या उत्तल हो, ऐसा हो, वस्तु को हमेशा इधर रखेंगे तो दूरी तो हमेशा, बिंब की दूरी हमेशा ऋणात्मक ही होगी, कोई दिक्कत नहीं यहां तक। आगे लिखा है, अवतल दर्पण में जब प्रतिबिंब दर्पण के सामने बनेगा तो उसकी दूरी ऋणात्मक, और प्रतिबिंब सामने बनेगा, अवतल दर्पण में प्रतिबिंब क्या होता है, सामने इधर बनता है, ठीक है, नीचे इधर है, तो ये भी ऋणात्मक ही होगा, कोई बात नहीं, ठीक है, बनेगा तो उसकी दूरी ऋणात्मक लेंगे। जब प्रतिबिंब दर्पण के पीछे बनता है तो दूरी धनात्मक लेंगे। सीधी सी बात है, दर्पण के इधर अगर प्रतिबिंब बनता है तो वो धनात्मक में आएगी, ठीक है। आगे लिखा है, <clears throat> जब प्रतिबिंब उल्टा और मुख्य के नीचे बनता है तो उसकी लंबवत जो है ऊंचाई वो ऋणात्मक होगी, क्योंकि प्रतिबिंब नीचे इधर बनेगा तो ये ऋणात्मक में आएगा। आपको इतना याद रखना है कि दूरी इधर वाली नेगेटिव है, इधर वाली दूरी पॉजिटिव है। वस्तु हमेशा मुख्य अक्ष के ऊपर रहेगी, धनात्मक होगी, और प्रतिबिंब अगर नीचे बनता है तो ऋणात्मक में उसकी दूरी मापी जाएगी, ठीक है। वो अपन आगे पढ़ेंगे कि कौन कौन से दर्पणों के अंदर ये कुछ दर्पणों में नीचे बनता है, अवतल दर्पण में अधिकांश प्रतिबिंब नीचे बनते हैं, जबकि उत्तल दर्पण के अंदर सारे के सारे प्रतिबिंब सीधे और पीछे की ओर बनते हैं, ठीक है। आगे लिखा है इसी पत्ती के अनुसार, इस पत्ती के अनुसार उत्तल दर्पण की बात कर रहा है। अब यहां पर मैंने उत्तल दर्पण ये बना दिया इसे, ठीक है, ये बना दिया और इसके अंदर की तरफ पालिश कर दी ये वाली ये बात, ठीक है। तो बिंब की दूरी ऋणात्मक, बिंब तो इधर है, चाहे अवतल हो या उत्तल हो, ये तो ऋणात्मक ही होगा, ठीक है। आगे लिखा, चूंकि दर्पण की वक्रता त्रिज्या फोकस दूरी हमेशा दर्पण के पीछे, इसमें फोकस बिंदु एफ और जो वक्रता के अंदर सी वो पीछे की तरफ इधर होते हैं क्योंकि गोला इधर है, ठीक है ना। तो यहां पर क्या हो रहा है, ये प्रकाश की किरणें आती हैं, टकरा कर जाएंगी तो पीछे फोकस बिंदु से गुजरती हुई प्रतीत होती है। अभी पढ़ा था ना अपने पीछे वाले डायग्राम के अंदर। तो ये पीछे की होती है तो कैसी होंगी, हमेशा धनात्मक होंगी। उत्तल दर्पण में प्रतिबिंब दर्पण के पीछे बनता है, यानी कि हमेशा इधर बनता है, सीधा बनता है, ठीक है। तो ये भी कैसा होगा, धनात्मक होगा। और प्रतिबिंब हमेशा सीधा बनेगा, सीधा यानी कि ऊपर की ओर बनेगा, तो ये भी कैसा होगा, ऊंचाई भी धनात्मक होगी। अतः प्रतिबिंब की लंबाई क्या कैसी होती है, धनात्मक होती है। तो इस प्रकार से हम अवतल और उत्तल दर्पण के बारे में हमने जानकारी प्राप्त की। और अगला पॉइंट देखो, एक उदाहरण है कि सिद्ध कीजिए कि द्वारक के अवतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या फोकस दूरी की दुगुनी होती है। अभी मैंने बताया था आपको कि फोकस दूरी जो है ये रहा, आर त्रिज्या है और ये टू एफ है, दुगनी है, ठीक है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर यही है, ये इसका सी बिंदु है और ये स्मॉल एफ, ये दूरी फोकस दूरी, ये वाली यहाँ से यहाँ तक दूरी, तो ये वक्रता त्रिज्या सी से लेकर ये दूरी ये चार सेंटीमीटर है, तो फोकस दूरी एफ दो होगी, ठीक है। तो आर मान लीजिए चार है तो फोकस दूरी कितनी होगी, टू इंटू टू, यानी कि एफ का मान दो गया, दो और दो चार, तभी तो बराबर होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से अपन ये मापते हैं। आपको इसको निकालने की कोई आवश्यकता नहीं है, यहाँ से कोई क्वेश्चन नहीं आएगा इस पैराग्राफ में से, आपको ये याद रखना है सिर्फ कि फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या में क्या संबंध है, इसको याद रखिएगा। यहाँ से क्वेश्चन न्यूमेरिकल टाइप का क्वेश्चन भी आ सकता है यहाँ से, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, इसके अंदर आपको थोड़ा सा ठीक प्रकार से समझ लेना है। तो इस प्रकार से हमने इस वीडियो के अंदर अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण के बारे में, जो कि गोले दर्पण के ही प्रकार है और इनमें जो अंतर है साथ साथ आपको वो अंतर भी याद रखना है। चार अंतर जो मैंने आपको इसमें सारे अंतर ही बताए हैं कि अवतल दर्पण में क्या होगा, उत्तल में क्या होगा, और पीछे जो अपन इसके क्वेश्चन आंसर पढ़ेंगे वहां इस प्रश्न को दोबारा अपन डिटेल से समझ लेंगे। धन्यवाद।